नमस्ते, तो आज हम चलेंगे एक छोटी सी प्यारे से यात्रा पर, अपनी अंतर यात्रा पर पाहर की यात्रा करते करते ठख गए होना आप, तो आओ, थोरी अपनी अंतर यात्रा करके हम मश्रुनों कर ले आराम से थोरे दे लेट जाएं, अपनी आखों को बंद करके, बिलकुल आराम अब हमें फुल बोडे स्ट्रेच करना है, हादों को उपर की ओर और पैरों को नीची की ओर बहुत की जाओ, बहुत की जाओ, आप जितना स्ट्रेच कर सकते हो, बोडे को स्ट्रेच करों और स्ट्रेच रिलाक्स, तीन बार नबे त्यारे सास बरें, और स्ट्रेच शान दून से चलते हैं अपनी अंदर यात्रा पर, इस बोड़ी यात्रा में हमारी लाखें बंद रहेंगे, और होटो पर प्यारे से मुस्कान सबसे पहले, अपना ध्यान हम अपने दाहिने पैर के अंगुठे पर ले जाएंगे, हमारे श्रमस शक्तियां हमारे पैर के अंगुठे पर होती हैं, अपने शक्ति का असास करें, और रिलाक्सेशन को सुचावते, दाहिने पैर का अंगुठा, रिलाक्स, फिर अपने ध्यान को दाहिने पैर पर लाए और शिद्यान तक सुझाओ दे मेरा दाहिना पैर बिल्कुल रिलाक्स हो गया है फिर ध्यान दाहिने पैर के खुटने पर लाए और शिद्या का सुझाओ दे मेरे दाहिने पैर का खुटना बिल्कुल रिलाक्स हो गया है मेरा पूरा दाहिना पैर बिल्कुल रिलाक्स हो गया है अब अपने दाहिने पैर और बाएं पैर के पीच के अंतर को महसूस करें आपका दाइना पैर हल्का और पाया पैर भारी लग रहा होगा है ना इस अंदर को महसूस करें अब हम अपने ध्यान को पाया पैर के अंगोठी, तल्वे, अंकर जॉइंट, गुट्ने पर एक एक करके ले जाएंगे और शतिलता का सुचाओ देंगे अब मेरा दोनों पैर बिलकर रेलाक्स हो गया है रेलाक्स सेशन को महसूस करें अब अपने ध्यान को पेंट के भाग पर लाएं यहाँ पर करनी है जो निनतर हमारे शायर के टॉक्सिंस को हटा रहा है हमारे बाटर का वाटर बैलनस कर रहा है ब्लाट प्रिश्र रेगलेट कर रहा है और जब आप स्ट्रस में होते हो ना तो यह और जादा प्रिश्र में आ जाता है पर क्या आपने कभी इस बात पर ध्यान भी देया तो प्रामस करो अब तो आप स्ट्रस में नहीं आओगे क्यों अपना नुक्सान खट करना अब यह लिपल लेवर भी है जो हमारे शरीर का कैमिकल फैक्ट्री है इसके पास बसारे इंचाइम है जो हमारे खाने को पुछा सकता है और आपने पोश्रिक देता है यह निड़ांतर हमारे लिए खान कर रहा है अब आपने सारे औरगन, करने, लिवर, इंटरस्टान सब को शिकलता को सुझाओ दे और रिलेक्सेशन को फील करे अब अपना ध्यान लंक्स के उपर लाएं हमारा लंक्स जो निरंतर हमारे लिए प्राण वायू का सच्छार कर रहा है हमारा हार्ट जो निरंतर हमारे शरीर में राप्त का सच्छार कर रहा है अपने ध्यारगन को सुने इससे अच्छा संगित्ट को है ये नहीं क्या कभी सुनने की भी कोशश किया आपने अपने ध्यान को दोनों हादों पर ले जाएं और शित्यलता को सुचाओ दे और रिलाक्सेशन को फ्रीयर करें फिर अपना ध्यान अपने गर्दन पर ले आएं और पर अपने चेहरे पर ले आएं आख, कान, नाख, होट सभी कोशश दिलता का सुचाओ दे अपने होटो पर एखल किसी मुष्कान लाएं आपके मुष्कान विपने के साब से खुश्रत मुष्कान है इसे हमेशा अपने होटो पर सजा कर रखो Always smile, smile and stay happy and feel blessed अपने सारी परस्ती दियोगोश्री इस्विकार करें जो जैसा है, वैसा ही होना था यह universe का intelligence है यह universe की programming है शायद आपने खुच चुना था और आप भूल गए कि यह आपका चुना है सक को माफ कर दो दल से पीती हुई बातों को याद करके क्यों दर्द देते हो अपने इस संदर से शरीर को खश रहने दो क्या आपके शरीर में कहीं दैन मैं सुझो रहा है तो वह जरूर ही किसी बीतने बात का गार्ड बना रखा है आपने उसे रिलीज कर दो दर्द को देखो और शरी दिलत का सुझाओ दो अधने रिलाख सबसे बीतने रहने रहने उसे रहने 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 आपके रहने कर दो रिलाक्स, थोड़ी देर अपनी आदे जादे सासों को देखें, दो मिनट तक, फिर बाइं कर्वट लेकर उचाएं, फिर अपनी दोनों हथेलों को लगर कर अपनी आँखों पर रखें, और पूरे शरीर पर घुमाएं, सुनस्था,